हेलो सो S.k Electronics आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। दोस्तों बहुत अच्छी वीडियो होने वाली है, बहुत जो नए मकान है उनके तो बहुत बहुत खास है। अब दोस्तों ये वीडियो कौन की मेरे पास बत्तीस इंच की एलईडी tv आया है, इसमें रिपेयर होने के लिए क्या समस्या भी देखना। पहले मैं आपको मॉडल नंबर दिखाता हूँ इसका। देखिए मॉडल नंबर है वीडियोकॉन बत्तीस जीरो सात, ठीक है। इसमें प्रॉब्लम ऐसी है कि कॉमन फॉल्ट है, ये सबसे ज़्यादा आ जाता है, और लेकिन वो कम भी कह सकते हो, पर लेकिन सबसे ज़्यादा फॉल्ट मेरे पास देखने को मिलता है। और मैं इसमें एक ही पार्ट चेंज करता हूँ, वो हमेशा के लिए क्लियर हो जाता है और बहुत ही ईजी। देखिए सबसे पहले आपको चला देता हूँ फॉल्ट क्या है। मैं इसे चलाता हूँ, मैं यहाँ पे ऑन करूँगा इसको, स्टैंड बाय से रिलीज़ करूँगा, वो आपको दिखाऊंगा। इसमें क्या है, जैसे हमने इसे स्टैंड बाय से रिलीज़ किया, हमने ऑन की, इसमें अपनी जो स्क्रीन है एक बार लाइट आएगी एक सेकंड के लिए, तुरंत चली जाएगी, फिर इसमें कुछ भी नहीं आएगा, सिर्फ साउंड आता रहेगा। तो दोस्तों उस कंडीशन में हमें क्या चीज़ चेक करनी चाहिए, कैसे चेक करना चाहिए, पूरा डीपली बताऊंगा। यहाँ पर अपनी 10-15 मिनट आपका लगेंगे तो, पर लेकिन ये याद रखो, हम ज़िंदगी में अगर ऐसी प्रॉब्लम आई तो दोस्तों इसी तरह से ठीक करनी है, हंड्रेड वन परसेंट सोल्यूशन होगा। और मैं एलसीडी को देखिए यहाँ लुटाता हूँ, ठीक है। अभी मैंने स्टैंड बाय से रिलीज़ नहीं किया है, देखिए अभी लाल लाइट जल रही है इसमें, अभी ध्यान देना, मैं स्टैंड बाय से रिलीज़ करता हूँ इसको। देखिए ये मैंने पावर बटन दबाया, अब डिस्प्ले को गौर से देखना, सिर्फ एक सेकंड के लिए ब्लू होएगा फिर बंद। देखिए अभी थोड़ा ध्यान देना, देखिए एक सेकंड ये आया था, सिर्फ एक सेकंड के लिए ब्लू आया, बाकी बंद, कुछ भी नहीं आएगा। सिर्फ इसमें फिर अगर हम इसमें ऑडियो वीडियो लगाएंगे, एचडीएमआई लगाएंगे, कोई भी सिग्नल देंगे तो सिर्फ आवाज़ आएगी, कोई भी डिस्प्ले नहीं आएगी। देखिए मैंने ऑफ किया, फिर से ऑन करता हूँ, थोड़ा ध्यान देना, गौर देना डिस्प्ले की तरफ, सिर्फ एक सेकंड के लिए आनी है। देखिए ये, ये आई थी। दोस्तों, दोस्तों ये प्रॉब्लम है, इसमें ऐसी प्रॉब्लम में आपको क्या चीज़ चेक करनी चाहिए, कैसे ठीक करना चाहिए, जो नए मैकेनिक है वो खास इस वीडियो को पूरा देखे एक बार। दोस्तों जो मैं आपके लिए बनाता हूँ, क्योंकि हमारे पास दोस्तों रोज़ के रोज़ कुछ ना कुछ फॉल्ट आता ही रहता है, हम आपके लिए बनाते हैं। कोई दोस्तों इतना अच्छी तरह से आपको इंस्टीट्यूट में भी नहीं सिखाएगा, हम आपको फ्री में प्रोवाइड सॉल्यूशन कर रहे हैं, आपका फ्री में कुछ नहीं जाता। आप वीडियो देखिए, मज़े लीजिए, हम आपका पूरा सॉल्यूशन देंगे। अब एलईडी को जल्दी से ओपन कर लेते हैं, हम आपको दिखाते हैं। देखिए ये हमारा पूरा कॉम्बो बोर्ड है। इसमें क्या होता है, सप्लाई सेक्शन अलग, अपना अपना इन्वर्टर सेक्शन अलग, ये बैकलाइट के तार गए हुए हैं, ये किसी ने काटा पीटी करके तार टेप जड़ा लगा के छोड़ दीजिए। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये हमारा कॉम्बो बोर्ड है। देखिए सबसे ज़्यादा ये कॉम्बो वाले मत, ये हमारे इधर का सप्लाई सेक्शन हो गया, इधर हमारा मेन कंट्रोल है, ये हमारा इन्वर्टर सेक्शन। इन्वर्टर सेक्शन से ही हमारी बैकलाइट की वोल्टेज आती है। यहाँ पे क्या होता है, हमारी 12 वोल्ट बनती है और 40 वोल्ट बनती है। 40 वोल्ट को इन्वर्टर सेक्शन बूस्ट करके अपनी सड़सठ से लेके सत्तर अस्सी वोल्टेज तक बैकलाइट में पहुंचाता है। वहाँ पे क्या है, हमारी सीरीज में तीन बैकलाइट लगी होती है, वहाँ पे हमारा वोल्टेज जाती है और बैकलाइट ऑन हो जाती है जैसे हम कंट्रोल करते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे वोल्टेज ये चेक करनी होगी, जैसे ही एक सेकंड के लिए आ रही है तुरंत ये जा क्यों रही है। इस कंडीशन में दोस्तों आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, यहाँ पे बैकलाइट आपकी ख़राब नहीं होती है, आपकी जो बैकलाइट यहाँ पे ठीक होती है, ये हमारा बोर्ड का फॉल्ट होता है। बोर्ड में क्या फॉल्ट होता है अभी थोड़ा दोस्तों ध्यान से देखना। देखिए 200 वोल्ट डीसी पे हमने मल्टीमीटर को लगा लेना है, लगा लिया। उसके बाद में इसकी दोनों प्रोब में से कोई सी भी एक प्रोब को ग्राउंड कर देना है। ग्राउंड का मतलब या तो इसकी बॉडी पे लोहे की, या जहाँ पे इसके V G A, H D M I या ऑडियो वीडियो का पोर्ट लिख रहे हैं उसकी बॉडी पे बाहर की तरफ। कहने मतलब ये है अर्थिंग इससे ग्राउंड मिलना चाहिए, यानी कि निगेटिव वोल्टेज मिलनी चाहिए किसी भी एक प्रोब को। तो मल्टीमीटर को 200 वोल्ट पे लगा। अब ध्यान देना, यहाँ पे एक तो हमारी 12 वोल्ट यहाँ पे आती है हमारी, यहाँ पे ये हमारा डायोड ही है एक तरह का, ये मॉसफेट की तरह देखने में लग रहा है, ये डायोड ही है। देखिए पहले एलईडी को ऑन करता हूँ, एलईडी को ऑन किया तो देखो देखिए यहाँ 12.5 वोल्ट, मैं थोड़ा सा मीटर को ऊपर करता हूँ, देखिए 12.6 वोल्ट, 5 वोल्ट सही है। तो जो प्रोग्रामिंग के लिए हमारी अपना अलग अलग डेटा जाता है 5 वोल्ट रेगुलेटर कराने के लिए, वो तो वो हमारी 12 वोल्ट जो है सही जा रही है। फिर आ जाती है बैकलाइट के लिए, यहाँ पे एक और डायोड लगा है वो दूसरे सेक्शन से, देखिए सेकेंडरी सेक्शन में है ये मतलब, तो यहाँ अड़तीस पॉइंट आठ वोल्ट मिली है, ये भी करीब करीब ठीक है। तो बैकलाइट पे जो फिलहाल जो डायरेक्ट वोल्टेज जाई रहती हैं, जो वोल्टेज आती हैं वही जाती हैं, लेकिन जैसे ही हम स्टैंड बाय से रिलीज करते हैं, एलईडी को ऑन करते हैं, तो तुरंत ही हमारी वोल्टेज यहाँ पे सड़सठ अड़सठ या पचास से मतलब ऊपर ही ऊपर जानी चाहिए थी। तो देखिए अभी मैं ऑन किया तो देखते हैं कितनी वोल्टेज जाएगी, एकदम से देखना एक सेकंड के लिए आएंगे इस पर। देखिए तिरसठ इक्यासी तक आई थी दोस्तों, देखिए फिर धीरे धीरे अपने आप ये डाउन हो गई। देखिए एकदम से स्टैंड बाय से रिलीज की थी, एक सेकंड के लिए आई थी, एकदम से वोल्टेज इक्यासी वोल्टेज तक पहुंच चुके थे, लेकिन धीरे धीरे फिर से वहीं पे आ गई है। अब मैंने एलईडी को ऑफ करके दोबारा ऑन किया, देखिए स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ, मीटर पे देखना बयालीस पॉइंट तेईस तेरह चौदह बयालीस पॉइंट वन टू आ रही है। अब ध्यान देना एक सेकंड के लिए बढ़ेंगी तो देखते हैं, देखिए एकदम से इक्यासी बयासी तक भी वोल्टेज गई है हमारी, इक्यासी तक गई है। तो दोस्तों सिर्फ एक सेकंड के लिए बढ़ रही है, आप उसमें क्या फॉल्ट है हमारा दोस्तों? इसमें जो फॉल्ट होता है दोस्तों, हमारी जो कैपेसिटर होता है उसकी जान कम हो जाने की वजह से फॉल्ट बनता है। क्योंकि दोस्तों ये जो फॉल्ट होता है बैकलाइट का नहीं होता है। लगेगा हमें कि बैकलाइट ख़राब है, नहीं दोस्तों ऐसा नहीं है। बैकलाइट ख़राब होती तो दोस्तों हमारी यहाँ पे वोल्टेज रुकती। और दोस्तों जब लोड होता है, लोड ना हो इस पर बैकलाइट जहाँ पे लगी हुई है तब भी दिक्कत होती है। पर दोस्तों ऐसी कंडीशन में बैकलाइट हमारी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। अब थोड़ा ध्यान देना, यहाँ पे सेकेंडरी सेक्शन में तीन कैपेसिटर लगे हैं आपके सामने वे, जहाँ पे हमने बारह वोल्ट चेक करी। एक तो हमारा बैकलाइट की आउटपुट पे लगता है और दो हमारे बारह वोल्ट वाले सेक्शन पे। ये जो तीन कैपेसिटर है ना, इनमें से हमारे कैपेसिटर वीक हो जाने की वजह से ऐसा फॉल्ट बनता है। पहले आपको क्या करना है, आपको कार्ड को अच्छे से सफाई करनी है, ध्यान देना है, कार्ड को अच्छे से सफा करना है। उसके बाद में ये टेस्ट करने हैं। टेस्ट इसमें आप मत करो कि वो क्या होता है दोस्तों, ये फूलते भी नहीं है और वैसे भी दिखने में फिजिकली भी आपको कुछ नहीं लगेगा।
लेकिन अपने आप ही अंदर से वीक हो जाएगा। अब ऐसे एक बात बताओ, आदमी कोई हट्टा खट्टा दिखे और बहुत से अंदर से वो कमज़ोर हो तो हो जाता है। बहुत सा बहुत सा ऐसे होता है दोस्तों, बिल्कुल बुढ़ा हो गया जब भी वो कमज़ोर होगा। लेकिन दोस्तों ऐसे कुछ बंदे ऐसे भी होते हैं जो बाहर से हट्टे हट्टे दिखते हैं दिखने में और अंदर से वो बिल्कुल डैमेज हुए रहते हैं। तो कुछ इसी प्रकार इसमें भी कंडीशन फंस जाती है। कैपेसिटर का बाहर की बॉडी जो एरिया है वो अच्छा दिखेगा, लेकिन अंदर से वीक हुए जाते हैं, इसकी वजह से फॉल्ट आता है। अब दोस्तों ये हमारे दो कैपेसिटर इधर लगे हैं 35 वोल्ट के और एक कैपेसिटर ऊपर की तरफ 100-200 वोल्ट का लगा हुआ है जो कि 470 म्यू का है। तो जो ऊपर की तरफ है ज़्यादा वोल्ट का है वो आपके बैकलाइट सेक्शन के लिए लगा हुआ है और जो 35 वाले लगे हुए ये आपके 12 वोल्ट सेक्शन के लिए है। तो ऊपर की तरफ जो ज़्यादा वोल्ट वाला है इस कैपेसिटर को निकाल के हम यहाँ पे अदर कोई कैपेसिटर लगा के देखेंगे जो कि आपका सत्तर अस्सी वोल्ट से ऊपर ऊपर का हो, जैसे कि 100 वोल्ट हुआ, 150 वोल्ट हुआ या 200 वोल्ट हुआ वो। तो इस कैपेसिटर को हम यहाँ से निकाल देंगे। तो दोस्तों इस कंडीशन में हमारा बैकलाइट का कोई भी इश्यू नहीं रहता, आपको कोई भी पैनल वगैरह खोलने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जो इन्वर्टर सेक्शन है, यानी कि कहने मतलब यह है जहाँ पे बैकलाइट के जो तार लगे हुए हैं वहाँ पे जो भी आपको कैपेसिटर लगे उसको चेंज कर देना है और आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो सकता है। अगर फिर भी नहीं होता उसका भी सॉल्यूशन हम ज़रूर बताएंगे आपको, ध्यान देना। इस कैपेसिटर को हम बाहर निकाल दें यहाँ पे। तो हमने ये कैपेसिटर यहाँ पे बाहर निकाल दिया है। अभी थोड़ा जब मैं वैल्यू देखता हूँ आपको सो कोशिश करूँगा दिखाने की। तो मैं यहाँ पे पहले सील्ड वायर से इसके साफ़ कर लेता हूँ, या आप सोल्डिंग पंप से भी कर सकते हो। सोल्डिंग पंप से इतना अच्छा खास नहीं हो पाता है, जो सील्ड वायर से यहाँ पे काम इसमें परफेक्ट होता है, क्योंकि डुअल प्रिंटिंग में होता है, ऊपर भी डुअल लेयर में, मतलब प्रिंटिंग जो पीसीबी होती है ऊपर भी और नीचे भी दोनों प्रिंटिंग होती है और बीच में भी। तो दोस्तों यहाँ पे हमने इस कैपेसिटर को निकाल लिया है। इस कैपेसिटर की वैल्यू मैं आपको ज़रा भी दिखाना चाहता हूँ। ये इसकी वैल्यू जो है दोस्तों 200 वोल्ट थी हमारी और 470 म्यू एफ। तो मैं इसको एक तरफ रख देता हूँ इसको। अभी मैं दोस्तों एक मेरे पास कैपेसिटर यहीं पे पड़ा हुआ है, फिलहाल मैं उसको लगा के देखता हूँ। 100 वोल्ट 220 म्यू एफ का है। वैसे ये म्यू एफ तो मैंने ऑलरेडी कम कर दिए हैं, पर शायद मुझे डबल का यहाँ लगाना चाहिए, पर फिर भी मैं आपको एक बार लगा के दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको 470 म्यू एफ का निकला है, तो आपको दोस्तों म्यू एफ ज़्यादा ही लगाने चाहिए। वैसे मैं यहाँ पे कम लगा के ट्राई कर रहा हूँ, एक बार चेक करता हूँ। मेरे पास फिलहाल अभी यही है, वरना मुझे अदर पुरानी एलईडी में से निकाल के लगा देना होगा, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। जब दोस्तों हमारा कैपेसिटर वीक हो जाता है तो हमारा लोड लेने की क्षमता एस एम पी एस में कम हो जाती है। इसी वजह से हमारी बैकलाइट पर जब लोड आ रहा है, मतलब इस पर करंट जा रहा है, वोल्टेज जा रहे हैं, तुरंत ही हमारी एक सेकंड के लिए रुक के बंद हो जा रही है, क्योंकि कैपेसिटर के म्यू एफ जो हैं वो वीक हो चुके हैं। तो एक बार ट्राई कर लेते हैं, अगर नहीं होता दोस्तों हम दोनों को पैरेलल में इन्हें लगा देंगे, हमारा सॉल्यूशन हो जाए। एक तो इसी पे लगा रहने देंगे और एक और हम बैकलाइट के आउटपुट के साथ लगाएंगे।
तो दोस्तों देखिए अभी हम देखते हैं, यहाँ पे मैं स्टैंड बाय से रिलीज़ करता हूँ, थोड़ा ध्यान देना। ये जो पीछे की तरफ होल दिखाई दे इनमें को आपको थोड़ी सी लाइट चमकेगी अगर ऑन होता है तो। देखिए एक बार आई थी, अभी भी वही कंडीशन है, सिर्फ एक सेकंड के लिए आई, तुरंत चली गई। तो दोस्तों अभी भी हमारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हुआ है। तो अब दोस्तों क्या करना है, हमें दोस्तों इन्हें दोनों को एक साथ लगा देना है। कहने मतलब ये है इन्हें पैरेलल में दोनों को लगा देना, आपका काम हो जाएगा। अगर आपके पास डेढ़ सौ या दो सौ वोल्ट या सौ वोल्ट का भी चार सौ सत्तर म्यू एफ से ऊपर का है तो दोस्तों आप उसे लगा सकते हो, वरना अगर आपके पास दो सौ दो सौ म्यू एफ के हुए या सौ सौ म्यू एफ के हुए तो वो इस कहने मतलब ये है चार सौ सत्तर म्यू एफ से ऊपर ऊपर रखना है आपको, कम नहीं जाना है। तो मैं इस कैपेसिटर को जल्दी से बाहर निकाल लेता हूँ क्योंकि ये दो सौ बीस म्यू एफ का है। मुझे लगा था नहीं चलेगा, पर एक चांस चल जाता है क्योंकि कुछ एल ई डी होती हैं चल जाता है उसमें अगर परफेक्टली दो सौ बीस सही हो। पर लेकिन दोस्तों ये नहीं चला, कोई बात नहीं, होता है। ऐसे नहीं है कि दोस्तों एक बार में ही क्लियर कर दें, कोई अंतर्यामी हम भी नहीं है, अंतर्यामी कोई भी नहीं है इतना कि एक सेकंड में ही उसको क्लियर कर दें, एक दो बार दोस्तों होता है। तो दो हम क्या करेंगे, उस कैपेसिटर को वापस ऐसे ही लगा देंगे, उसके साथ ही एक और कैपेसिटर हम आउटपुट में लगाएंगे। तो इस कैपेसिटर को जो हमने निकाला था उसको सेम वापस ऐसे ही लगा देना है, उसकी सोल्डिंग कर देनी है। और जो हमने कैपेसिटर 100 वोल्ट 220 म्यू एफ का निकाला था अपने पास से, उसको क्या करना है, बैक लाइट के आउटपुट पे लगा देना है। यहाँ पे जो कनेक्टर है यहाँ पे लगाएंगे इसको, प्लस पे प्लस माइनस पे माइनस। तो यहाँ पे जो बैक लाइट की आउटपुट है जहाँ पे जा रही है वहाँ पे लगाएंगे। तो मैं यहाँ पे अब इसको सोल्डिंग करता हूँ और ज़रा लगा दूँ। बिल्कुल लाइव दिखा रहे हैं आपके दोस्तों सामने, जो है आपके सामने, हमारा कोई इसमें काटा पीटा कोई सिस्टम नहीं, जो है आपके सामने है। क्योंकि हमारे हमारे चैनल पे दोस्तों यही खास बात है, हंड्रेड वन परसेंट सौ परसेंट आपके सामने रियल वीडियो बनेगी। जो भी होगा आपके सामने लगाएंगे कंपोनेंट, जो भी हो करेंगे ठीक वो करेंगे, जो भी होगा रियल बताएंगे, कोई चोरी छुपके वाला सिस्टम नहीं है यहाँ। तो दोस्तों हमने देखिए कैपेसिटर लगा दिया है जहाँ पे हमारी बैक लाइट के आउटपुट में वोल्टेज जा रहे थे, यानी कि जहाँ पे बैक लाइट के तार जो लगे हुए हैं, ठीक है। मैं अभी यहाँ पे सही से लगाता हूँ इसको, प्लस पे प्लस माइनस पे माइनस। सभी को पता है जो कैपेसिटर में माइनस का चिन्ह खिंचा हुआ होता है माइनस का होता है, और बाकी जो दूसरी पिन होती है प्लस की होती है, फोर लाइट कैपेसिटर होते हैं, यानी कि इसमें माइनस प्लस होता है। इसे उल्टा लगा देते हैं तो दोस्तों ये फट जा भी जाता है, कभी कभी गर्म हो जाता है, ख़राब हो जाता है, शॉर्टिंग बना देता है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे फ़िलहाल अभी लगा दिया है ये, मैं अभी आपको चेक करके दिखाता हूँ। अगर ये यहाँ पे चलता है तो इसी को हम ऊपर की तरफ पीसीबी में लगा के छोड़ देंगे, ऊपर की तरफ से लगा देंगे और पैक करके चला वला के देख लेंगे। तो इसको स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं हम, पीसीबी में लाइन दी और ज़रा ऑन करने की कोशिश करना, एक बार ये कैपेसिटर चार्ज होएगा शायद दिक्कत हो जाए, फिर आपने कंटिन्यू चलता रहे क्योंकि ये अभी डाउन है बैकलाइट में। तो दोस्तों देखिए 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 दोस्तों देखिए परमानेंट जल चुकी है। देखिए बैकलाइट आपको दिख रही होगी पीछे की तरफ से, बैकलाइट परमानेंट के लिए जल चुकी है। अभी एलईडी की स्क्रीन की तरफ देखते हैं, यहाँ पे सामान हटाते हैं एलईडी के ऊपर से। देखिए बैकलाइट वहाँ पे बहुत बढ़िया तरीके से जल चुकी है। देखिए यहाँ पे आ रही है, आपको दिख रहा होगा, रेड एरो मैंने लगा दिया है, देखिए ठीक है। यहाँ पे बैकलाइट आ चुकी है, परफेक्टली आ चुकी है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल रुकी है, अब होल्ड हो गई है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखते हैं ज़रा स्क्रीन की तरफ को, तो देखते हैं। तो दोस्तों देखिए स्क्रीन की तरफ देख लीजिए, नो सिग्नल हमारा आ चुका है, यानी कि एलईडी परफेक्टली चल चुकी है। और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये बढ़िया सॉल्यूशन है, परमानेंट है, कोई दिक्कत नहीं है। इस कैपेसिटर को हमेशा के लिए ऊपर की तरफ से पीसीबी में लगा के छोड़ दो, वहाँ पे एक कैपेसिटर लगाने की जगह दे भी रखी है, पर कंपनी ने फिर भी नहीं लगा रखा है। वहाँ पे बैंड है, मतलब दे रखी है, हमें खोल खोल के सफा करके लगा देना है, कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पे जगह दे रखी है। या आप इसी के साथ कैपेसिटर लगा दो। दोस्तों देखेंगे अब साठ सत्तर वोल्ट के आसपास यहाँ पे आ रही है आउटपुट में या नहीं। तो दोस्तों देख सकते हो आप, देख लीजिए, सही से लगाता हूँ मैं। देखिए सड़सठ वोल्टेज आ रही है अब, यानी कि हमारी परफेक्ट वोल्टेज आ रही है। अगर इसकी वोल्टेज बढ़ानी है तो आपको सेटिंग में जाके बैकलाइट को ज़्यादा कर देना, अपनी वोल्टेज बढ़ जाएगी अपने आप। तो दोस्तों देखिए हमारे यहाँ पे परफेक्टली एलईडी काम कर चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। हमने अलग से कैपेसिटर बैकलाइट का आउटपुट पे लगाया। जब कैपेसिटर के म्यू एफ कमज़ोर होते हैं, जब कैपेसिटर हमारा वीक हो जाता है, जब ये ऐसा ऐसा दोस्तों हमारा फॉल्ट आता है, हमारा और आईसी वगैरह कोई इशू नहीं होता है। तो दोस्तों मेरे भाइयों वीडियो को लाइक तो बनता है, अभी आपको बिल्कुल पैक करके चला के दिखाते हैं इस पर लगा के। तो दोस्तों देखिए हमने पैक कर दिया, पूरी परफेक्टली चल रही है, स्क्रीन भी चला के दिखाते हैं आपको। हम जो इसकी पिक्चर है इसको ब्लर करेंगे क्योंकि दोस्तों प्रोग्राम tv पे चला रहे हैं, हमें किसी का प्रोग्राम दिखाने कोई अनुमति नहीं है अपने चैनल पे। तो मेरे भाई एक लाइक तो बनता है, हमने आपके लिए इतनी मेहनत करके वीडियो शूट करी, वीडियो बनाई, आपको समझाया, इतना आपको कोई इंस्टीट्यूट में पैसे लेकर भी नहीं समझा पाएगा दोस्तों, हमने इतने अच्छे समझा दिया है फ्री में, प्लीज़ एक लाइक तो बनता है। और जो चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लो यार, आपको इतनी अच्छी अच्छी वीडियो रोज़ मिलते रहेंगे। आज के इतने मिलते हैं नेक्स्ट में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, आप अच्छे रहें।